दोस्तों, ये एक बहुत ही एडवांस्ड लेवल का vacuum cleaner है। ये ना सिर्फ फ्लोर को vacuum क्लीन करता है, बल्कि आप इसके साथ में फ्लोर को वेट वॉश भी कर सकते हैं, बेसिकली मॉपिंग। ये है Dyson V12S detect slim submarine. अब इसमें दो शब्द बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो है Detect, वो इसलिए क्योंकि ये जो vacuum cleaner है इसमें एक सेंसर है जो कि जो पार्टिकल से सक करता है उसे Detect करता है, और यहाँ से आपको एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि किस टाइप के पार्टिकल्स इसने कैप्चर किया हुआ है। और Submarine शब्द इसलिए क्योंकि ये फ्लोर को वेट वॉश कर सकता है। चलिए सबसे पहले इसकी unboxing करते हैं, देखते रहिए। तो ये है इसका बॉक्स पैक, कॉम्पैक्ट सी बॉक्स पैकिंग है। तो बॉक्स के अंदर ये है मेन vacuum cleaner, ये है vacuum मशीन, ये है extension rod, और यहाँ पर है dyson का submarine attachment. ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है इसलिए क्योंकि इससे आप मॉपिंग कर पाएंगे। ये एक और अटैचमेंट है, ये देखिए ऐसा दिखता है। ये बेसिकली dry cleaning के लिए है, और ये जो अटैचमेंट है ये स्पेसिफिक यूज़ के लिए बना हुआ है, और ये wall mount के लिए दिया हुआ है। ये अडेप्टर दिया हुआ है इस vacuum cleaner में जो बैटरी है उसे चार्ज करने के लिए। तो ये काफ़ी कॉम्पैक्ट सा vacuum cleaner है, और ये इस प्रकार के ईजी अटैचमेंट्स के साथ में आता है। ईजिली लॉक हो जाता है, क्लिक लॉक। और ये जो रेड बटन यहाँ पे दिया हुआ है इसे प्रेस करके आप आसानी से जो अटैचमेंट्स हैं उन्हें रिमूव कर पाएंगे। तो जो प्रोसेस है बहुत ही आसान है, और इसे ऑपरेट करना भी काफ़ी आसान है। यहाँ पर कोई भी ट्रिगर बटन नहीं दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर ऊपर की तरफ ये देखिए, ये है ऑन ऑफ बटन। इसे प्रेस करते ही जो vacuum cleaner है ये ऑन हो गया है, और इसे प्रेस करते ही अब ये ऑफ हो गया है। और इस तरफ यहाँ पर कुछ इंडिकेटर्स हैं जिससे आप जो मोड्स है उसे चेंज कर सकते हैं। ये है एको मोड। ऑटोमेटिक मोड में जो सक्शन पावर है ये ऑटोमेटिकली कम या ज़्यादा होता है। ये बेसिकली जो डस्ट लेवल्स हैं उस पर डिपेंड करता है। और एक और ऑप्शन अवेलेबल है बूस्ट मोड, जो कि फुल एफिशिएंसी में काम करने वाला है। बूस्ट मोड में जो बैटरी है ये ज़्यादा कंज्यूम होने वाला है। एको मोड बेस्ट ऑप्शन है, अगर आप चाहें तो ऑटो मोड में भी इसे सेट कर सकते हैं। और जब आप ये जो vacuum cleaning ऑन करते हैं, ये देखिए यहाँ पर आपको एग्जैक्टली पता चलता है कि किस प्रकार के पार्टिकल्स को इसने कैप्चर किया हुआ है। जो फर्स्ट बार है वो एलर्जेंस के लिए है, सेकंड है माइक्रोस्कोपिक डस्ट, तीसरा है डस्ट माइट्स, और चौथा है शुगर। यहाँ पर आपको ये भी पता चलता है कि ये जो vacuum cleaner है ये कितने समय तक और चलने वाला है, मतलब कि रिमेनिंग टाइम लेफ्ट। और जो भी डस्ट कलेक्ट होता है वो इस बिन में कलेक्ट होता है। यहाँ पर फिल्टर दिया हुआ है, ये बेसिकली ये देखिए, ये जो फिल्टर दिया हुआ है पीछे की तरफ, ये डस्ट और एलर्जेंस को कैप्चर करता है ताकि आप वैक्यूमिंग करते समय इन्हें ब्रीद ना करें। इसके ऊपर ये जो बेसिक अटैचमेंट मैंने लगाया हुआ है, इससे आप जो फ्लोर है उसे क्लीन कर पाएंगे। और जब मैं इसे ऑन करता हूँ, ध्यान से देखिए, इसके यहाँ पर एक ग्रीन लाइट है जिससे आपको जो डस्ट पार्टिकल्स है वो बहुत ही क्लियरली दिख जाते हैं। तो सफाई करते समय काफ़ी काम में आता है ये लाइट। और एक और चीज़ का ध्यान दीजिए, जब मैं इसे ऑन करता हूँ तो ये जो अंदर रोलर है ये भी मूव करता है। इससे भी काफ़ी आसानी होती है जब आप क्लीनिंग करते हैं। एक्चुअली जो प्रोसेस है बहुत ही आसान है, ज़्यादा एफर्ट आपकी तरफ से नहीं लगता है। अब ये जो अटैचमेंट है ये है submarine attachment और इससे आप जो फ्लोर है उसे वेट क्लीन कर पाएंगे। यहाँ पे देखिए पानी के लिए एक कंपार्टमेंट दिया हुआ है और ये जो पार्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो रोलर है जिसमें जो डस्ट है वो अटैच होता है क्योंकि ये गीला है, वो बेसिकली स्क्वीज़ होके जो गंदा पानी है वो यहाँ पे कलेक्ट होता है। इसे आपको बाद में फेंकना है, प्लस इसमें जो पानी है उसे भी मॉनिटरिंग करना है। और जब आप ये जो submarine attachment use करते हैं तो आपको जो इंडिकेटर है बैक साइड पर वो इस प्रकार का मिलने वाला है। इससे आपको आइडिया मिल जाता है कि जो submarine है वो अटैच्ड है, प्लस जो बैटरी लाइफ है वो कितना आपको मिलने वाला है। हार्ड फ्लोर को आप इसके साथ में वॉश कर पाएंगे और इसमें जो मोटराइज्ड मैकेनिज्म यूज़ किया गया है इसमें एट प्रिसाइज्ड हाइड्रेशन पॉइंट्स है, जिससे जो क्लीन वाटर है वो जो रोलर है उसमें पास किया जाता है और जो मोटर है ये वेट रोलर को 900 टाइम्स पर मिनट स्पिन करता है, जिससे जो स्टेन्स है प्लस जो डस्ट है हार्ड फ्लोर पर वो रोलर के ऊपर चिपक जाते हैं। उसके बाद में जो रोलर है उसे स्क्वीज़ किया जाता है और जो वेस्ट वाटर है उसे ट्रे में कलेक्ट किया जाता है। और ये जो प्रोसेस है ये भी काफ़ी आसान है। वैसे इस प्रोसेस के दौरान vacuum cleaning नहीं होता है, सिर्फ वेट फ्लोर वॉशिंग ही होता है। फ्लफ़ी ऑप्टिक cleaner हेड जो है ये खास करके हार्ड फ्लोर के लिए बनाया हुआ है और जो हेयर स्क्रू टूल है ये मैट्रेसेस, सोफ़ा और पेट हेयर के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। जो अटैचमेंट्स दिया हुआ है उसे यूज़ करके आप बड़ी आसानी से हार्ड टू रीच एरियाज़ को क्लीन कर पाएंगे, जैसे कि सोफ़े के नीचे या फिर अगर आपको वॉल को साफ़ करना है तो उसके लिए भी आप इस vacuum cleaner का उपयोग कर सकते हैं। कुछ घरों में डॉग्स होते हैं, कैट्स होते हैं, उनके बाल भी काफ़ी होते हैं फ्लोर पर या फिर ख़ास करके सोफ़े पर, तो उसे क्लीन करने के लिए एक स्पेशल अटैचमेंट दिया हुआ है। ये है वो अटैचमेंट और इसे यूज़ करके अगेन बड़ी आसानी से जो हेयर्स है उसे ये जो vacuum cleaner है ये सक करने वाला है। प्लस जो अटैचमेंट है ये एंटी टैंगल ब्रश के साथ में आता है, जिससे हार्डली एनी हेयर्स इस अटैचमेंट में अटकता है और जो हेयर है उसे डायरेक्टली बिन में पास किया जाता है। ओवरऑल जो मोटर है ये काफ़ी पावरफुल है, one lakh twenty five thousand R P M के साथ में आता है। पावरफुल सक्शन है, डीप क्लीनिंग के लिए बहुत ही बढ़िया है और ये जो फिल्ट्रेशन है ये तकरीबन 99.99% पार्टिकल्स को रिमूव करता है, एज स्मॉल एज 0.3 माइक्रॉन्स। जो बैटरी लाइफ है ये आपको तकरीबन अप टू 60 मिनट्स का, एक घंटे का मिल जाएगा। और ये देखिए यहाँ पर है ये बैटरी पैक, जो कि अगेन यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है, इसे प्रेस करके आप ये जो बैटरी पैक है इसे ये देखिए इस प्रकार से निकाल पाएंगे और कनेक्टर ऑप्शन दिया हुआ है। जो पावर कॉर्ड बॉक्स में दिया हुआ है उसे यूज़ करके आप ये जो बैटरी है इसे चार्ज कर पाएंगे। अगर आप चाहें तो इस प्रकार के स्पेयर बैटरीज भी खरीद सकते हैं। और ये देखिए, ये बड़ी आसानी से लॉक हो जाता है। ये जो अटैचमेंट है ये खास करके सोफे में जो गैप्स होते हैं उसे क्लीन करने के लिए काफ़ी काम में आ सकता है। इसमें जो डस्ट कलेक्ट हुआ है, अगर आपको इसे डिस्पोज करना है तो ये जो चीज़ आप देख रहे हैं इसे आपको इस प्रकार से जो डस्टबिन है उसके पास इस प्रकार से पुल करना है। और ये देखिए, सारा का सारा जो डस्ट है वो इस बिन के अंदर से यहाँ पर गिर जाएगा और फिर आप इसे क्लोज कर सकते हैं। dyson का जो प्रोडक्ट है ये warranty plus accidental damage protection के साथ में आता है। ये जो प्रोडक्ट है आपके होम क्लीनिंग एक्सपीरियंस को एक तो बहुत ही कंफर्टेबल बनाता है और काफ़ी बढ़िया तरीके से क्लीनिंग भी करता है। और क्योंकि ये एक तरह से कॉर्डलेस सिस्टम है, आप इमीडिएटली इसे कभी भी यूज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट मैं इसे बहुत बार क्विक वैक्यूमिंग के लिए यूज़ करता हूँ। ये डेफिनेटली एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। डिटेल्ड स्पेसिफिकेशंस के बारे में जानकारी, इसका जो प्राइसिंग है उसके बारे में जानकारी और कहाँ से आप इसे खरीद सकते हैं उसके बारे में जानकारी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। देखते रहिए।